नमस्कार, मैं प्रिया, आपका स्वागत है Bihari news में। चले जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। सूबे के पारे में तेजी से देखी गई गिरावट। दिसंबर के तीसरे हफ्ते में मौसम ने तेजी से करवट बदली है। पिछले दो दिनों से उत्तर पश्चिमी दिशा से आ रही बर्फीली हवाओं ने बिहार में ठंड बढ़ा दी है। सोलह से बाईस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बह रही इन हवाओं का असर यह देखने को मिल रहा है कि सूबे के सभी शहरों का पारा तीन से चार डिग्री तक नीचे आया है। ठंड का आलम यह है कि गया का न्यूनतम तापमान पांच दशमलव एक डिग्री पर पहुंच गया है। पिछले चौबीस घंटे में छह डिग्री तक पारे में गिरावट ने यहां के जनजीवन पर व्यापक असर डाला है। पटना में भी न्यूनतम पारा पिछले चौबीस घंटे में चार डिग्री नीचे लुढ़क कर आठ दशमलव चार डिग्री सेल्सियस पर आ गया है। हालांकि शुक्रवार को धूप देखी गई मगर गर्माहट नहीं हुई। सुबह शाम लोग ठंड से ठिठुरते नजर आए। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले एक से दो दिनों में पारे में दो डिग्री तक की गिरावट और आ सकती है। सोमवार को आएगी बिहार में स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान खोलने की गाइडलाइन। बिहार में चार जनवरी से स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थान खोलने की Advisory जारी कर दी गई है। स्कूल खोलने के पहले पूरे परिसर को हालांकि सैनिटाइज करने का आदेश दिया गया है। इसके लिए एक बेंच पर एक छात्र को ही बिठाए जाने का प्रावधान रखा गया है। बिहार सरकार के नौवीं से बारहवीं तक के स्कूल खोलने के आदेश के बाद स्कूलों ने अपनी तैयारी का ढांचा तैयार करना शुरू कर दिया है। आपको बता दें, कोविड नाइन्टीन के कारण चौदह मार्च दो हजार बीस से सारे स्कूल बंद पड़े हैं। ऐसे में अब स्कूल खोलने के आदेश के बाद तैयारी शुरू कर दी गई है। स्कूल खोलने से अब नियमित कक्षाएं चलेंगी। स्कूल में छात्रों का सिलेबस पूरा करवाया जाएगा। हालांकि स्कूल खोलने को लेकर सोमवार को गाइडलाइन जारी होगी। वाहन ओवरलोडिंग वालों की अब खैर नहीं। वाहन अगर ओवरलोडेड पकड़े गए तो अब ऐसे वाहन मालिकों की खैर नहीं है। मेरी जानकारी के अनुसार ओवरलोडेड वाहनों पर prevention of damage to public property act के तहत प्राथमिकी दर्ज होगी। इसके लिए किसी तरह की कानूनी बाधा अलग नहीं है। तीन महीने में बाईस पुलों पर सड़कों पर वाहनों के वजन जांच करने की मशीन लग जाएगी। एन एच ए आई, पथ निर्माण और परिवहन विभाग द्वारा ओवरलोडिंग रोके जाने को लेकर हुई संयुक्त बैठक में यह फैसला हुआ है। टोल प्लाजा पर कम से कम पंद्रह पुलिसकर्मी और सैप के जवान की तैनाती कर दी गई है। प्रत्येक टोल प्लाजा पर माइनिंग और परिवहन विभाग के प्रवर्तन तंत्र के अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। एम वी एक्ट तथा माइनिंग एक्ट के तहत भी दंड लगाया जाएगा। हाईकोर्ट ने पटना नगर निगम से मांगा दो साल का हिसाब। हाईकोर्ट ने पटना नगर निगम से दो साल का हिसाब मांगा है। शुक्रवार को कोर्ट नगर आयुक्त को आदेश दिया गया है कि वो रिपोर्ट दाखिल करे कि पिछले दो वित्तीय वर्ष में सरकार से कितनी राशि मिली है और उसमें से कितना कहां और कैसे खर्च किया गया है। कोर्ट ने नगर आयुक्त को निर्देश दिया है कि वो फौरन मेयर के साथ बैठक कर यह तय करे कि निगम नगर पालिका कानून के तहत पटना वासियों को बुनियादी नागरिक सुविधाएं कैसे देने वाले हैं, उनके पास समस्याओं के लिए क्या उपाय हैं। इस बाबत भी निगम को एक जवाबी हल्फनामा दायर करना होगा। मामले की अगली सुनवाई बाईस दिसंबर को होगी। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायाधीश एस कुमार की खंडपीठ ने एडवोकेट मयूरी की लोकहित याचिका पर सुनवाई करते हुए उक्त आदेश दिया है। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे राय बहादुर सर उपेंद्रनाथ ब्रह्मचारी की। राय बहादुर सर उपेंद्रनाथ ब्रह्मचारी एक भारतीय वैज्ञानिक और अपने समय के एक प्रमुख चिकित्सा व्यवसायी थे। उन्होंने उन्नीस सौ बाईस में यूरिया स्टिबमाइन को संशोधित किया और यह निर्देश और यह निर्धारित किया कि यह, यह काला अजहरिच के उपचार में अन्य एंटीमनी युक्त यौगिक के लिए एक प्रभावी विकल्प था। उनकी खोज से भारत में हजारों लोगों की जान बची, विशेषकर असम के पूर्ववर्ती प्रांत में जहां कई गांव पूरी तरह से तबाह हो गए थे। ब्रह्मचारी की उपलब्धि एंटीबायोटिक उपचार के आगमन से पहले के वर्षों में चिकित्सा उपचार में विज्ञान के सफल अनुप्रयोग में एक मील का पत्थर थी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने टीकाकरण पूरा नहीं होने तक कोरोना जांच के जारी रहने की कही बात। बिहार में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का काम जब तक पूरा नहीं हो जाएगा तब तक कोविड नाइन्टीन संक्रमण की जांच पहले की तरह ही जारी रहेगी। यह बातें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कही है। बीते दिन आयोजित स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा बैठक के दौरान उन्होंने हिदायत दी है कि वैक्सीनेशन के काम में उचित ढंग से कर्मचारियों की नियुक्ति हो, लेकिन यह भी ध्यान रहे कि अन्य स्वास्थ्य सेवाएं भी अबाध ढंग से चलती रहे। उन्होंने आगे निर्देश देते हुए कहा है कि प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, अनुमंडलीय अस्पताल और जिला अस्पतालों में उपलब्ध सुविधाओं को और बेहतर करने की जरूरत है। सभी क्षेत्रों का आकलन करा ले, कोई क्षेत्र सुविधा से वंचित ना रहे। इसके साथ ही उन्होंने आगे यह भी कहा कि टेलीमेडिसिन के माध्यम से अस्पतालों को जोड़ने का काम तत्काल पूरा करे। Nitin Gadkari ने दो साल में टोल बूथ से देश को मुक्त करने की कही बात। केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री Nitin Gadkari ने कहा कि दो साल में देश को टोल नाका मुक्त कर दिया जाएगा। इससे आने वाले समय में राष्ट्रीय राजमार्ग पर सफर करते समय वाहन चालकों को बार बार टोल प्लाजा पर रुकना नहीं पड़ेगा। मंत्रालय ने इसके लिए जी पी एस आधारित टोल कलेक्शन की नई व्यवस्था लागू करने की योजना बनाई है। इसमें वाहनों की आवाजाही के आधार पर टोल राशि सीधे व्यक्ति के बैंक खाते से काट ली जाएगी। हाल ही में गडकरी ने कहा है कि सरकार ने रूस की सरकार की मदद से एक जी पी एस आधारित सिस्टम को अंतिम रूप दिया है, जो दो साल में भारत और टोल बूथों से मुक्त करा देगी। इससे ट्रैफिक सुचारू करने में मदद मिलेगी और टोल प्लाजा संबंधी खर्च भी बचेगा। कोवैक्सीन के लिए फैल रहे भ्रम को मिटाने की जिम्मेदारी उठाई छह विभाग के अधिकारियों ने। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी और हैदराबाद स्थित भारतीय दवा company Bharat Biotech private limited द्वारा तैयार स्वदेशी कोवैक्सीन चर्चा का विषय बनी हुई है। नई वैक्सीन को लेकर लोगों के मन में भय और कई भ्रम है। अब इन्हें दूर करने की जिम्मेदारी जिलाधिकारी ने नगर निगम, शिक्षा, स्वास्थ्य, आई C D S, D R D A और आपूर्ति समेत छह विभाग को सौंप दी है। इन विभागों के अधिकारी देश भर में हजारों लोगों पर हुए दो चरणों के सौ प्रतिशत परीक्षण की सफलता के बारे में एम्स पटना में चल रहे तीसरे चरण के ट्रायल में शामिल होने के लिए प्रेरित करेंगे। जिलाधिकारी ने सभी छह विभागों के अधिकारियों को वैक्सीन परीक्षण के लिए स्वयंसेवियों की सूची तैयार करने का निर्देश दिया है। कोविड उन्नीस के माहौल में नए साल में जश्न को मिली हरी झंडी। नए साल में पुलिस प्रशासन की कड़ी चौकसी के बीच होटल, क्लब, पार्क और मंदिरों में प्रवेश की अनुमति होगी।
इन जगहों पर विधि व्यवस्था के लिए पर्याप्त संख्या में मजिस्ट्रेट और पुलिस बल तैनात किए जाएंगे। हालांकि इस दौरान नदियों में नाव के परिचालन पर रोक लगा दी गई है। जिलाधिकारी कुमार रवि और एस एस पी उपेंद्र कुमार शर्मा ने संयुक्त रूप से आदेश जारी किया है। जारी किए गए आदेश में अशांति फैलाने वालों पर हालांकि नजर रखी जाएगी। यातायात एस पी अमरकेश जी ने कहा है कि भीड़ वाले महत्वपूर्ण स्थानों पर वाहनों की पार्किंग और यातायात की सुचारू व्यवस्था करने की कार्य योजना तैयार कर ले। इकतीस दिसंबर की रात्रि से ही होटल, क्लब, मंदिर और पार्क के आसपास पुलिस बलों की प्रतिनियुक्ति सुनिश्चित करने के लिए आदेश जारी किया गया है। तेजस्वी यादव ने की अपने पिता lalu Yadav से मुलाकात। राजद नेता तेजस्वी यादव बीते दिन रांची पहुंच चुके हैं। विधानसभा चुनाव के बाद पहली बार रांची पहुंचे तेजस्वी ने रिम्स में इलाजरत अपने पिता lalu Yadav से मुलाकात की। राजद के प्रदेश महासचिव विनोद यादव ने बताया कि राजद प्रमुख से मिलकर शनिवार की देर शाम को फ्लाइट से तेजस्वी पटना लौट आएंगे। वो बिहार में रहकर अब किसान आंदोलन का नेतृत्व करेंगे। राजद के आगे के कार्यक्रम की रणनीति भी आज की मुलाकात में उन्होंने तय की है। शुक्रवार को नेता प्रतिपक्ष ने रांची के एक होटल में झारखंड राजद के पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं से भी मुलाकात की। इस दौरान उन्हें पार्टी में अच्छे प्रदर्शन के लिए बधाई भी दी। सुशील मोदी ने बिहार की कृषि विकास दर पंजाब से ज्यादा होने की कही बात। पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने बिहार के कृषि विकास को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि बिहार में पैंतालीस लाख मीट्रिक टन धान खरीद का लक्ष्य है और अब तक दो लाख मीट्रिक टन की खरीद हो चुकी है। इसके तहत एन डी ए ने दो हज़ार आठ में कृषि रोड मैप लागू किया, जिससे देश में बिहार सब्जी उत्पादन में चौथे और फल उत्पादन में आठवें स्थान पर पहुंच गया है। किसान हितैषी होने की वजह से दो हज़ार पाँच और दो हज़ार पंद्रह के बीच जहां बिहार की कृषि विकास दर चार दशमलव पांच फीसदी रही, वहीं इस अवधि में पंजाब की कृषि विकास दर मात्र एक दशमलव छह फीसदी रही। सुशील मोदी ने आगे कहा कि राज्य सरकार ने धान खरीद को सुगम बनाने के लिए जमीन के कागज की अनिवार्यता समाप्त कर दी है। इतना ही नहीं, केंद्र सरकार ने धान के समर्थन मूल्य में तिरपन रुपए की वृद्धि की है। अब किसान अपना धान अठारह सौ अड़सठ रुपए प्रति क्विंटल की दर से बेच सकेंगे। Giriraj Singh ने विपक्षी दलों को लेकर दिया अपना बयान। केंद्रीय मत्स्य पशुपालन और डेयरी मंत्री Giriraj Singh ने अपना बयान जारी करते हुए कहा है कि किसानों की उन्नति और देश के विकास के लिए सरकार लगातार काम कर रही है। इसी कड़ी में कृषि कानून बनाए गए हैं। केंद्रीय मंत्री ने सवाल उठाया कि यह कैसा आंदोलन है जिसमें खालिस्तान के समर्थन में नारे लगाए जा रहे हैं। क्या नाडा की सरकार प्रतिक्रिया दे रही है? दूसरे देश के खालिस्तान समर्थक संसद शामिल हो रहे हैं। मंत्री ने कहा कि यह आंदोलन नहीं, मोदी सरकार को अस्थिर करने की साजिश है। बीते दिन आयोजित किसान सम्मेलन के दौरान Giriraj Singh ने यह बातें कही है। उन्होंने जोर देकर कहा कि कृषि कानून निरस्त नहीं होगा, हालांकि इसमें सुधार के लिए सरकार के दरवाजे खुले हैं। सुधार लोकतंत्र की ताकत है। शिवानंद तिवारी की नसीहत पर शुरू हुई राजनीति। राजद के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी के बयान के बाद राजनीति शुरू हो गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, हाल ही में शिवानंद तिवारी ने कांग्रेस को दो टूक नसीहत देते हुए सोनिया गांधी को पुत्र मोह त्याग कर देश बचाने की बात कही थी। शिवानंद तिवारी ने साफ कहा था कि जनता तो जनता, उनकी पार्टी के लोगों का भी उन पर भरोसा अब नहीं रहा है, जिस पर कांग्रेस ने भी अपना बयान पेश किया है। कांग्रेस के विधान पार्षद प्रेमचंद्र मिश्रा ने राजद नेता शिवानंद तिवारी द्वारा कांग्रेस पार्टी और पार्टी नेतृत्व के संबंध में दिए गए बयान को अनुचित और उकसाने वाला करार दिया है। उन्होंने आगे कहा कि शिवानंद तिवारी राजद में है, लेकिन कांग्रेस को लेकर भाजपाइयों की भाषा में बार बार ऐसे बयान देते हैं जो सहयोगी दल से अपेक्षा नहीं की जाती है। कांग्रेस को ऐसे बयान अस्वीकार है। मयंक अग्रवाल ने नए रिकॉर्ड पर जमाया कब्जा। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों की टेस्ट सीरीज का पहला मैच एडिलेड में खेला गया। पारी में सत्रह रन बनाने वाले मयंक अग्रवाल ने दूसरी इनिंग में नौ रन बनाकर पैट कमिंस की गेंद पर टिम पेन को कैच देकर पवेलियन लौट गए। हालांकि मयंक अग्रवाल अपनी नौ रनों की पारी के दौरान टेस्ट क्रिकेट में अपने एक हज़ार रन पूरे करने में कामयाब रहे और भारत की तरफ से वो सबसे तेज एक हज़ार रन पूरा करने वाले तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं। हाईएस्ट पेड सेलिब्रिटीज लिस्ट में बनाई अक्षय कुमार ने जगह। एक्टर अक्षय कुमार बॉलीवुड के सबसे सक्सेसफुल सितारे हैं। सालों से अक्षय कुमार ने मशहूर एक्टर्स की लिस्ट में अपनी टॉप पर जगह बनाई हुई है, जिसे अब वो मेंटेन भी कर रहे हैं। इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण है उनका एक के बाद एक हिट फिल्म देना। अक्षय कुमार साल में करीब चार फिल्में रिलीज करते हैं जो सुपरहिट रहती हैं, बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ कमाई करती है। फिल्म इंडस्ट्री के लिए साल दो हज़ार बीस काफी खराब साबित हुआ। केवल इन्हीं के लिए नहीं, कोविड उन्नीस के कारण और लॉकडाउन के चलते हर इंडस्ट्री पर ताला पड़ गया। इन सब के बावजूद अक्षय कुमार ने पॉपुलैरिटी हासिल की और दुनिया की फोर्ब्स टॉप सौ हाईएस्ट पेड सेलिब्रिटीज की लिस्ट में खुद का नाम शामिल किया है। लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक अक्षय कुमार इकलौते भारतीय एक्टर हैं जिनका नाम फोर्ब्स लिस्ट में बावनवें नंबर पर आया है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार कोरोना के माहौल में स्कूल कॉलेज खोलने का फैसला सही है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।